Hi guys, welcome to Sizzling Tea. तो अभी मैंने देखा सबा का व्लॉग, और सबा का जैसे होता है कि एक क्वेश्चन फेंकती है और पब्लिक उसमें उलझ जाती है कि वही आंसर करने लगती है। तो इसने वही किया आज के व्लॉग में एंगेजमेंट बढ़ाने का, तो उस पर बात करेंगे। पहले शुरुआत से देखते हैं। तो अब Sunny शुरुआत करता है और बस खुशामदीद की तारीफें करनी है तो पकड़ पकड़ के लोगों को कैसा लगा खाना, कैसा लगा एम्बियंस। भाई Sunny तो प्रेग्नेंट लग रहा है, तेरी बीवी से ज़्यादा तू प्रेग्नेंट लग रहा है, बच्चा लेके गोदी में खड़ा हुआ है। यहाँ पे इनको ये फ्री के मग है ना, जो लोग तीन तीन चार चार हजार देने दे के खाने आ रहे हैं, इनका ओवर प्राइस खाना बदबूदार रेस्टोरेंट में, उनको ये पचास रुपए का कप पकड़ा रहा है जो इन्होंने थोक के भाव बनवाए होंगे। और पूरा यहाँ ना महरम महरम वाला हिसाब नहीं है, ऐसा नहीं, पूरा औरतों के साथ मजे मार रहा है, यहाँ पे खड़े होके सबसे फोटो खींच रहा है, बातें कर रहा है। रेहान को भी जबरदस्ती पीछे खड़ा कर रखा है, औरतें भी खुश हैं। देखो पूरा खुश, जो चेहरे पे जो खुशी जाहिर हो रही है ना इसके, इसीलिए सबा डर रही थी। फ्रेंड्स हम Sunny को खुला छोड़ देंगे तो उससे फ्रेंड्स Sunny तो बहुत ही मतलब आ, बहुत आशिक मिजाज बंदा है फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है कि वो बहुत अच्छा हो, हमें पता है उसकी असलियत। फ्रेंड्स हमने असलियत सच्चाई बताई नहीं थी Sunny की सच्चाई वाले वीडियो में, सच्चाई असलियत हमें पता है फ्रेंड्स, इसलिए हमें डर लगता है, इसलिए हम पहुंच जाते हैं रेस्टोरेंट बार बार। अब ये देखो यहाँ Sunny भाई लगे पड़े हैं, भैया अंकल जी को पूरा इग्नोर कर रखा है तुमने, लड़कियों से पूछ रहे हो कैसा लगा एम्बियंस, और लड़कियां भी बहुत अच्छा था, खाना बहुत अच्छा है, बदबू भी नहीं आती है, खाना बहुत टेस्टी है, तुम्हारा स्टाफ बहुत अच्छा है। मतलब जो जो रिव्यूज आ रहे हैं ना इसके खुशामदीद के गूगल रिव्यूज, उसमें उनको फिक्स किया जा रहा है कि बदबूदार बोलते हैं, खाना अच्छा नहीं बोलते, तो वही खाना बहुत अच्छा है, कलर भी अच्छा है, अच्छा है, कलर भी अच्छा है। अंकल जी पूरा इग्नोर्ड, भैया तुम मेरी बीवी और मेरी बेटी है जो भी है, इन लड़कियों में घुसे पड़े हो, मेरे मुझसे ही पूछ लो खाना कैसा है और कलर कैसा है, कलर अच्छा है, खाने का भी कलर अच्छा है, तुम्हारा भी कलर बहुत अच्छा है। अब ये देखो इसको गालियाँ पड़ी ना, ये जब से सास ससुर गए थे तो इसने फटाक से उसी उसके नेक्स्ट डे वाले वीडियोस थे उनमें ये सास ससुर की फोटो हटा दी थी, और पहले भी नहीं रखी थी। जब आए थे तो वही झाड़ पड़ी होगी इसे Sunny से, या जो भी है सास ने लताड़ा होगा पीछे Sunny को, तो फोटो आ गई थी, दो चार दिन रही। और जैसे सास ससुर लड़ झगड़ के बेचारे गए, अचानक से जो ये बोल रही थी चार दिन के लिए आए थे फ्रेंड्स, वो सिर्फ ऐसे ही आते हैं, अचानक से आते हैं अचानक से चले जाते हैं फ्रेंड्स, इसमें मेरे कोई वो दोष नहीं है। तो आज ये लोगों ने इसे इतना लिखा कि बेचारे डर के मारे इसने फोटो लगा दी। तो इस, ऐसा होता है जो कमेंट्स है ना, कमेंट्स के भरोसे चलता है इनका ब्लॉग। कमेंट में जो झाड़ोगे डांटोगे चिल्लाओगे तो सफाई देने आ जाएंगे और अपना फिक्स कर लेंगे। यहाँ पे ये कहते हैं कि फ्रेंड्स Sunny के ना बाल बहुत झड़ रहे हैं फ्रेंड्स, तो हम क्या करें फ्रेंड्स। Sunny Sunny कहता है भाई देखो कोई बात नहीं, मेरे पिताजी के भी बाल झड़े, मेरे दादा के भी बाल झड़े, ये तो हेरिडिटरी है और कोई बात नहीं। और ये कहते फ्रेंड्स Sunny यार ना डरमेट के पास जा रहे हैं, भाई डर्मेटोलॉजिस्ट बोलना नहीं आता तो भैया तो उसने कोशिश भी नहीं किया, ऐसे पता होगा भैया आठ दस बार कोशिश करी गलत हो रहा है, डरमेट बोल देती हूँ फ्रेंड्स। और वहां जा रहे हैं Sunny के बाल जब सऊदी में था ना फ्रेंड्स तभी भी बहुत झड़ गए थे, फिर हमने हम नहीं बताएंगे फिर क्या किया हो Sunny ने, क्योंकि हम सीक्रेट्स नहीं बताते अपने सारे। और फ्रेंड्स हम तो हमेशा कहते हैं अल्लाह ने जैसा बनाया वैसा अपने आप को कबूल करो, उसी में खुश रहो फ्रेंड्स। लेकिन जैसा अल्लाह ने हमें बनाया था हम उसमें सुखी नहीं थे। हमने अपने सारे मोल हटा दिए, हमने यूनिब्रो हटा दिए, हमने सारे दाने वाने हटा दिए, स्किन लाइटनिंग करा दिए और सब कुछ करा लिया। देखो Sunny ऐसा दिखता था जब सऊदी में था, फिर इसने हेयर ट्रीटमेंट कराया तो इसके बाल आ गए फ्रेंड्स। तो अभी ना Sunny हेयर ट्रीटमेंट कराएंगे। भाई तुम्हारा वो क्या हुआ जो तुम आदिवासी तेल बेचने गए थे पूरा खानदान लेके, इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे कि आदिवासी तेल से खरीदो, दो दो तीन तीन हजार की बॉटल होती है उनकी, और इतनी सारी पब्लिक ने बेचारी जो तुम्हारे व्लॉग देखते हैं, सीधे साधे लोग जो बोल रहे थे कहीं पाकिस्तान में ये शिप हो सकता है कि अमेरिका में शिप हो सकता है या इस स्टेट में शिप हो सकता है, उन्होंने तुम्हारे तुम्हें देख के जो खरीदा था उसका क्या हुआ? लगाओ Sunny को आदिवासी तेल और अपने भी लगाओ जरा, दुपट्टा हटा के दिखाओ, दो दो इंच तो हटा ही देते हो, पूरा ही हटा दो एक बार, दिखाओ जरा तुम्हारा कितना आदिवासी तेल इफेक्ट कर रहा है। पहली बार ये बोल रहे हैं फ्रेंड्स Sunny को ना जैसा हमने देखा था, हमने कहा सिर्फ दूल्हे बन जाओगे तब तक बाल रख लो, उसके बाद तो हमें फर्क नहीं पड़ता फ्रेंड्स, क्योंकि हमने भी सिर्फ प, प, जो अपना वेट कम किया था और जो भी अपनी ग्रूमिंग की थी सिर्फ शादी करने के लिए की थी, उसके बाद तो हम फैल जाएं, भैंस बन जाएं। <laughs> किसी ने लिखा कि ये सबा आलू की बोरी लगती है, तो हम आलू की बोरी बन जाएं या कुछ भी बन जाए तो क्या फ़र्क पड़ता है, हमें तो बस निकाह करना था, निकाह हो गया। तो ऐसे Sunny हमने तुमसे कहा था तुम्हारे बाल तब तक टिका लो जब तक दूल्हे बनते हो, उसके बाद तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तुम्हें तो हमारा नौकर बन के ही रहना है, गुलाम बन के रहना है, क्या फ़र्क पड़ता है तुम्हारी शक्ल से, बस तुम हमारी हाँ में हाँ मिलाते रहो और जो हम कहें वो करते रहो। Sunny ऐसा मत करो ना, हेयर ट्रांसप्लांट करा लो ना और हैंडसम लगोगे। देखो हमारा कंपटीशन जीवन में सिर्फ भाभी से है, भाई के तो इतने अच्छे बाल हैं, तो तुम्हारा हेयर ट्रांसप्लांट करा देंगे और स्किन लाइटनिंग भी करा देंगे। सब लोग तुम्हें बोलते हैं तुम ड्राइवर जैसे लिखते हो, किसी ने लिख दिया था, ओ my God, किसी ने लिखा था कसाई लगता है। तो लिखते हैं लोग, बहुत अजीब अजीब कमेंट्स लिखते हैं। कई बार तो मुझे लगता है स्क्रीनशॉट लूँ या ये कुछ ज़्यादा ही हो जाएगा, प्लीज़ इतना भी कुछ ज़्यादा ही हो जाएगा। एक किसी ने इंस्टा पेज के जो इंस्टा की सबसे लेटेस्ट फोटो है, रील है, उस पर बहुत ही ख़राब कमेंट लिखता लिखा था इसके बच्चे के लिए, और मैंने कहा ओ my God ये कुछ ज़्यादा ही हो गया, और मतलब सबा के बच्चे के लिए जो भी हुआ भी नहीं है, तो अब वो डिलीट हो चुका है। तो मतलब देखते हैं और डिलीट करने की कैपेसिटी में नहीं है ज़्यादा, क्योंकि अभी डिलीट करने बैठेंगे तो क्या करेंगे, या तो फिर वही क्वेश्चन आंसर खेलना पड़ेगा कि सिंपल सा क्वेश्चन जो इसने आज क्वेश्चन दिया ना, इतना वाहियात क्वेश्चन था कि मतलब मंदबुद्धि इंसान भी बोल दे उसका आंसर। कल को ये बोले कि फ्रेंड्स बताना सूरज दिन में उगता है या रात को फ्रेंड्स, और सारे इसके जो है ना एक मिलियन सब्सक्राइबर बेचारे लिखते रहेंगे सूरज दिन में उगता है, सब आप पे सालों पे सूरज दिन में आता है, रात को तो चांद आता है, अल्लाह ऐसा होता है, मुझे लगा था सूरज है रात को जो उगता है। तो इस तरह से बेवकूफ़ बनाती है इसके भोले भाले सब्सक्राइबर जो आज भी अपना डेटा यूज करके, पैसा दे के डेटा यूज करके इसके व्लॉग्स देखते हैं और उनको कमेंट लिखते हैं, हद है। तो आगे चलते हैं, तो ये बोलती है कि फ्रेंड्स हमें तो जैसा थे तुम वैसे ही पसंद हो। और Sunny भी खुद कह रहा है कि मेरे पिताजी के बाल चले गए, मेरे तो हेरिडिटरी है, मेरे तो जाएंगे ही जाएंगे। फिर कहता है अभी मैं ना क्यूटिस चला जाता हूँ। भाई जब तूने अभी दो मिनट पहले बोला है तो फिर क्यों ट्रांसप्लांटेशन की बात कर रहे हो, क्यों क्यूटिस जा रहे हो, क्यों ये कह रहे हो कि हमें बाल उगाने हैं, और फिर तुम अपनी बातों पे अपने ही ब्लॉग में मुकरे जा रहे हो। शुरुआत यहाँ से करते हो कि हमें तो जैसे हो तुम वैसे पसंद हो। सबा भी हर चार ब्लॉग बाद बोलती है अल्लाह ने जो दिया उसमें खुश रहना चाहिए, अल्लाह ने जैसा तुम्हें बनाया उसमें खुश रहना चाहिए, सुकून होना चाहिए। आज के ब्लॉग में भी इतना ज्ञान पेल दिया इसने, फिर ये इसको क्यूटीज भेज रही है। तो भैया तुम अपने शब्दों पे खुद नहीं टिकते हो तो तुम्हारे तुम्हें कोई कैसे मतलब ट्रस्ट करेगा। या कहते हैं फ्रेंड्स मोहब्बत असली होनी चाहिए, मोहब्बत होती है ना तो फिजिकल अपीयरेंसेस मैटर नहीं करती, मैं जैसी मर्जी दिखूँ Sunny मुझसे उतनी ही मोहब्बत करेंगे और Sunny जैसे भी दिखे मैं उससे उतनी ही मोहब्बत करूंगी। फिर भी हम सोच रहे हैं ट्रांसप्लांट करा लेते हैं क्योंकि इतना पैसा है तो हम भी अपने शौहर को जो अजीब सा दिखता है उसके दांत भी ठीक करा ले। भाई तो दांत बहुत दिखते हैं हमें, तो जो जैसा भी दिखता है हम उसको भी अपने भाई जैसे हीरो माफिक बना दें। तो भाई तो लगे रहे इसको कितना भी चमका ये दिखेगा ऐसा ही, इसकी हरकतें ऐसी रहेगी, माइंड सेट इसका बहुत कंजर्वेटिव है। अरे रूहान आ गया, जल्दी से शूट कर लो, जल्दी से शूट। तो रूहान को जरूर शूट कर लेती है एक आध सीन के लिए। जैसे रूहान आता है ना तभी इसका ब्लॉग बनता है, तभी इसकी कहानियां, प्रवचन और सारे ज्ञान व्यान, सारे ज्ञानबाजी और रोना धोना शुरू हो जाता है। फिर जरा सा रूहान को शूट कर लेती है। कहती है आज हमने ना यखनी पुलाव बनाया। अब ये दिखाएगी यखनी पुलाव, इतना सारा पुलाव। मैं कहती भाई तुमने हफ्ते भर का बनाया था क्या? और यहाँ पे बैठ जाती है, पार्सल आया है, पार्सल आया है और सब रिजा कहती है अरे पार्सल आ गया। रिजा भी ना इतनी छपरी लगती है, मतलब उन्नीस साल की हो गई है, ऐसे पा, पासपोर्ट आने के लिए ऐसे एक्साइटेड हो रहे हैं जैसे पता नहीं क्या देहात के लोग हैं बिल्कुल, जिन्होंने कभी पासपोर्ट नहीं देखा, हाथ में नहीं पकड़ा। पासपोर्ट आया मुझे देखना है कैसा होता है, सालों पे मुझे कैसा है देखना है देखना है। और ये शालो भी आज तुम्हें तो ऐसा लग रहा है जिस दिन पासपोर्ट आ जाएगा ना उसी दिन दुबई ले जाऊंगी। Sunny तुम कहाँ जा रहे हो मुझे छोड़ के? तो Sunny मैं है ना रेस्टोरेंट चले जाता हूँ, उसके बाद रेहान आ जाएगा। अब Sunny ना सारे टाइम यहाँ पड़ा रहता है। देखो पहले रिजा सॉरी सबा के साथ घूमता था आधे टाइम, अब सबा बाहर नहीं जा रही है तो ये इसका मन नहीं लगता है और रेस्टोरेंट में तो बोर हो जाता होगा ना, लोग तो आ नहीं रहे ज्यादा, तो ये रेहान को भेजने लगा है। और रेहान को भैया पढ़ाई लिखाई तो कराना नहीं, तुम अभी रेस्टोरेंट में बैठा दो, आधे टाइम ब्लॉग बनवा लो, आधे टाइम भाई साहब बच्चा संभलवा लेते हैं उससे, बच्चे को खिलाएगा। तो ये रेहान और वहाँ पे क्यूटिस चले जाते हैं कि चल भाई रेस्टोरेंट जाएंगे उसके बाद हम क्यूटिस चले जाएंगे। क्यूटिस आके अच्छा देखना, वैसे ये मुस्लिम है ठीक है, इनके महरम नामहरम बहुत चलता है भैया, पता नहीं वन साइडेड चलता है या क्या है। वैसे तो सबा महरम नामहरम में कोई बिलीव ही नहीं करती, वो तो सबके हाथ पकड़ पकड़ के झूमती रहती है, नाचती रहती है। तो यहाँ जैसे Sunny घुसा है, Sunny को मिलती है ये लड़कियाँ, ठीक है, अब लड़कियों से हाँ हैंडशेक वगैरह कर रहा है, खुश है ऑब्वियसली इसके चेहरे पे खुशी होगी जो यहाँ से सामने से शूट नहीं हुई है, क्योंकि रेहान पीछे चल रहा था। भाई रेहान को इसलिए तो लेके गया था कि शूटिंग करवानी है, रेहान का और क्या काम है क्यूटिस में, रेहान को तो थोड़ी कुछ करवाना था, इस पे थोड़ी पैसा खर्च कर रहे हैं, ये तो भाई की ज़िम्मेदारी है। इसको तो भैया चमकाना है अपने हस्बैंड को, क्योंकि हस्बैंड उसके मुताबिक लग नहीं रहा है ना, बहुत लोग लिख रहे हैं, उसको लगता है कि मैं प्रिंसेस हूँ, मौदा हूँ, प्रिंसेस ऑफ़ मीरा रोड हूँ। ये देखो भैया पूरा हैंडशेक वैंडशेक हो रहा है, ये कहते सबा नहीं आई सबा, अरे भैया सबा नहीं आई, तुम इस बंदे को चमकाओ, सबा जैसा स्किन टोन कर दो उसका घिस घिस के। तो यहाँ पे सबा देखती होगी, अल्लाह Sunny तुमने उसका हाथ पकड़ा, तभी तुम्हारा मन नहीं लगता है, तभी तुम्हारी अपीयरेंस बदल दी, तो कहीं ऐसा ना हो तुम भी बदल जाओ Sunny, मुझे मत छोड़ देना, वैसे भी मुझे बहुत घबराहट होती है इस बात पे कि तुम छोड़ के निकल ना जाओ मुझे। यहाँ पे Sunny को ड्रिप ड्रिप चढ़ाते हैं। अब ये अब चाहे ना कोई इसको थंबनेल यूज कर दे कि भैया ये देखो Sunny को क्या हो गया, और यहाँ रेहान शूट कर रहा है, तो यहाँ पे इनका ये पूरे क्यूटीज में यही सब चलता होगा शूटिंग वूटिंग करने के लिए, भैया तुम आ जाओ हम तुम्हारा ट्रीटमेंट करेंगे, तुम शूट करो, ब्लॉग बनाओ, जो मर्जी करो। यहाँ पे इसको ड्रिप चढ़ी होगी, आईवी वगैरह, मतलब कुछ मल्टी विटामिन वगैरह ड्रग्स देते हैं आजकल आईवी में। और जो भाई साहब जी ने जो शोएब शोएब इब्राहिम ने भी करवाई थी जब झलक दिखला जा हुआ था, तो कि भैया मैं तो बेहोश होने वाला था, लेकिन वो चढ़ा था मल्टी विटामिन टाइप कुछ। यहाँ पे फ्रेंड्स मेरे को ड्रिप ड्रिप लग गई है, मेरे को दवा दे दी है खाने को, उसके बाद फिर मैं बात करता हूँ सबा से। डॉक्टर ने बोला ट्रांसप्लांटेशन की जरूरत पड़ेगी, ट्रांसप्लांट की जरूरत पड़ेगी, ऐसे नहीं होगा। अब अब घूमने निकले हैं, देखो सबा तो घूमने नहीं निकलती, ठीक है। अब इसको है सबा ने सिखाया होगा भैया जब तक घूमने नहीं निकलेंगे तब तक शॉपिंग नहीं दिखाएंगे, फिर क्या दिखाएंगे, तो तुम रेहान को ले जाओ घुमाने फिराने। रेहान को ले जाता है, अब रेहान आया तो उसको कुछ खिला पिला देता हूँ, भैया खिला पिला देते हो अपने खुशामदीद में ले जाओ, खिलाओ पिलाओ, तुमने इतना अच्छा रेस्टोरेंट खोला है, नहीं ये मॉल आए हैं, सब सिखा पढ़ा के भेजा गया है, तब जाके Sunny कुछ करता है, ऐसा नहीं कि Sunny का खुद का दिमाग है। अब यहाँ पे दिखाया अब दिवाली आने वाली है तो वहाँ पे मॉल्स वगैरह में डेकोरेशन करके रखते हैं लोग, तो यहाँ शुभ दीपावली रखा होगा, तो कहता है देखो दिवाली आने वाली है इसलिए लिखा हुआ है शुभ दीपावली। इसको अब ये थोड़ा सा ना फिक्स करने की कोशिश कर रहे हैं। जन्माष्टमी के बारे में इन्होंने जो बोला पब्लिक भड़की, इसके बारे में बात तक नहीं करते हैं, तो ये सोचते हैं पैसिफाई कर देंगे पब्लिक को, अगर हम इस तरह से बोल देंगे कि शुभ दीपावली वर्ड बोल देंगे तो भैया पब्लिक खुश हो जाएगी। यहाँ पे कहेगा इतना मतलब भोला बनता है, पब्लिक को गधा बेवकूफ समझता है कि पब्लिक बेवकूफ है, बिल्कुल समझ नहीं आता पब्लिक को तो। और इससे इसकी तो जो ऑडियंस है ना, majority, not everybody but majority audience इसकी ऐसी ही है। अब यहाँ पे बोलता है कि सालू अप्पी के लिए सरप्राइज देते हैं, सालू अप्पी, भैया सालू अप्पी ने तेरे को पूरा लिखा के पूरी लिस्ट बना के भेजा है, इस दुकान से ये लेके आना और ये साइज, ठीक है, तो इतना ड्रामा मत कर। घर आके फ्रेंड्स लेडीज के लिए तो हमें समझ नहीं आता क्या लेना था, लेकिन हमने अपनी मर्जी से ले लिया है, अभी आके देते हैं सरप्राइज इनको, देखते हैं क्या लगेगा। तुम्हारे सरप्राइज के गेम, तुम्हारे प्रैंक के गेम, तुम्हारे ये एक दूसरे को बेवकूफ़ बनाना, ये सारे ना बिल्कुल पब्लिक बोर हो चुकी है, सब उनको समझ आ चुका है। चैलेंजेस वैलेंजेस जितने भी तुम खेलते हो ना ये सब। और बहुत सारे लोग मुझे लिस्ट में लिखते हैं कि ये इस वाले ब्लॉग को कॉपी करते हैं, पाकिस्तानी इस वाले को करती है। जैसे ही एंटर होता है ना, ये ऐसे माँ बेटी दोनों सजी धजी दुपट्टा सर पे टांग के ऐसे शराफत से पिलो रख के ऐसे बैठी होती हैं। भैया तुम मैं बेवकूफ़ समझा, कोई घर में घुसेगा तुम ऐसे बैठे पाओगे? तुम्हें साफ पता होगा नीचे भैया आ चुका है, दरवाजा खुलते ही कैमरे के साथ ही शुरुआत होगी। दोनों माँ बेटी दुपट्टा लेके अपना पूरा ठीक ठाक करके पूरा रूम ठीक करके सेट करके बैठ गई हैं कि हाँ भैया अब ब्लॉग बनेगा। और ये रिजा के लिए लाता है कि देखो मैं तुम्हारे लिए सरप्राइज ला, अल्लाह Sunny तुम हमारे लिए सरप्राइज लाई हो। बेटू तूने तो कहा था, मेरी बेटी तूने तो कहा था, पूरी लिस्ट दी थी। अल्लाह ये नहीं बताना था ब्लॉग में, चुप करो सरप्राइज दिखाओ। रिजा के लिए लाया, रिजा एकदम पागलों की तरह छपरी। अब तो मुझे रिजा पे गुस्सा आने लगा, मुझे उसको देखने का मन नहीं करता है। हाँ क्या लाया मेरे पे सालों पे, अरे ये क्या है, इसमें तो कैंडल है, इसमें तो परफ्यूम है, ऐसे कर रही है जैसे ऐसे कैंडल और परफ्यूम देखिए ना। और माँ बेटी भी लगी हुई है, माँ थोड़ी अनइंटरेस्टेड है कि भैया आप हमसे ना हो पा रहा पार्टिसिपेशन तुम्हारे ब्लॉग में, हमको तो दे दो जो हमको हमारे लिए लाए हो, बस हमको तो सूट दे दो, हम शर्मा देंगे, इससे अलावा हमसे नहीं हो पाएगा रिएक्शन रिएक्शन। और सबा भी बैठी, अच्छा फोटो तो मैंने ही भेजी थी कि ये ज्यादा महंगा नहीं है, ये वाला ला देना ब्लॉग में सही लगेगा। रिजा तो वैसे भी बेवकूफ है, उसे क्या पता चलेगा, वो तो छोटी छोटी चीजों पे रिएक्ट कर देगी। और ये Sunny लाता है दो सूट और अपनी सासू माँ को देता है। सासू माँ एकदम शर्मा के, भैया ऐसा क्या शर्माते हो तुम अपने बेटे से शर्माते हो, अपनी बेटी से, दामाद से, ऐसे शर्माएगी मुंह पे हाथ रख रख के पता नहीं क्या दे रहे हैं। और ये सूट इतना ऐसे खुश हो जाएंगे, रोज सूट आते हैं इनके थोक के भाव, बंडल के बंडल। और अभी भाभी जी का जो label DKI है वो भी चलेगा नहीं, वो भी थोक के भाव तुम्हारे नीले पॉलिथीन में भरे पड़े रहेंगे घर। लेकिन सूट पे ऐसे खुश होते हैं जैसे पता नहीं क्या हीरे के इन्हें सेट मिल गया हो। ऐसा होता है ना, हीरे का सेट तो तुम्हें लाइफ टाइम में दो चार बार ही मिल रहा होगा, आम आदमी को तो शायद ना भी मिल पाए, लेकिन उसमें होता है कि बहुत बड़ी चीज। रेहान के लिए ये सेट, ये कपड़े लेके आ रहा है, वहां रेहान को बोलता है रेहान तू भी ले ले कुछ, तू भी ले ले, आज तो सबापी ने बोल दिया कि पांच सात हजार खर्च कर सकते हो तो तू भी ले, नहीं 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 मैं नहीं लूंगा, उसको दिला दिया। यहाँ पे इतना वो कहती है, ज्ञान बांटती है, फ्रेंड्स देखो हम खुद जाते हैं ना, कितनी भी महंगी से महंगी चीज ले लें, लेकिन ना वो बात नहीं आती, लेकिन हमारे लिए Sunny अपनी चॉइस से लाए तो कितना अच्छा लग रहा है। और मैं घड़ी में देख रही थी नौ बज रहे, भाई तू रेस्टोरेंट चला जा, अपने रेस्टोरेंट संभाल ले। फिर उसके बाद मैंने ना रेस्टोरेंट की रेटिंग देखी है और ये थ्री पॉइंट फाइव पे आ चुकी है। ये देखो इसको नेगेटिव कमेंट्स मिलते हैं, सब लोग बोलते हैं बर्बाद है, बिल्कुल बदबूदार है, ओवर प्राइस है, कोई ध्यान नहीं रखता। एक बंदी लिखती है मैं मिलने गई थी Sunny भाई को, Sunny भाई तो कहीं किसी काम से निकले हुए थे, भाई वो किसी काम से नहीं निकला हुआ होगा, सबा की शॉपिंग करा रहा होगा या सबा के लिए जलेबियां बना रहा होगा या सबा के लिए ब्लॉग बैठ के बना रहा होगा। खुश हूँ मैं, अच्छा है, रंग भी अच्छा है, कलर भी बहुत अच्छा है, ये बहुत अच्छा है, ये कर रहा होगा वहां बैठ के।
तो ये अपना जो इसको खड़ा करके दिया है ना बिजनेस संभालने के लिए, वो संभाले नहीं जा रहा है इससे, ये ब्लॉगिंग करता रहता है, इसके पैर चाटता रहता है। यहाँ पे एक और सूट लाया है और अम्मा एकदम शर्मा रही है फिर से, भाई हो गया शर्माने का नाटक, कितनी बार शर्माओगी, एक सूट पे शर्मा लिए दूसरे पे भी शर्माओगी क्या, इतना मत ओवर एक्ट करो। और शालू के तो एकदम दिल बैठ गया, अरे अम्मी को एक इस खुशी में, Sunny एक ही तो बोला था तुमसे, तुम भूल गए क्या, अकाउंटिंग पे नहीं आती क्या तुम्हें, एक सूट में अपनी माँ के लिए बोला था और एक तुम्हारे लिए अपने लिए बोला था, Sunny तुम भी ले लो कुछ। अरे नहीं बेटू मैं तो तुम्हें तुम्हें पा गया, बस मैं तो धन्य हो गया, मुझे और क्या चाहिए, मैं खुश हूँ, मेरी माँ खुश है। अब भाई Sunny तू अपनी भाभी जी के लिए ले आता, ऊपर जो बैठी है, रूहान को गोदी में खिलाता है इतना, रूहान के लिए ले आता, रूहान के लिए नहीं लाया क्योंकि हिम्मत नहीं है ना। सबा ने बोला नहीं, सबा भैया क्रेडिट कार्ड कैंसिल करा देगी या क्रेडिट कार्ड कैंसिल कराना तो इसे आता नहीं होगा, इतना तो अकल नहीं है, मुझे लगता नहीं इसमें इतनी अकल है, लेकिन जान खा जाएगी, जान खानी तो इसे आती है ना। तो भाभी जी के लिए नहीं लाया, शोएब के लिए नहीं लाया, अपने माँ बाप के लिए ले आता। जिंदगी में पहली बार शॉपिंग करने गया था सबा के बिना, खुद ही कहता है मैं तो पहली बार शॉपिंग करने गया हूँ, मुझे नहीं समझ आया, हाँ तुमने जो साइज बता, बताए थे बस वही ले आया। अपनी माँ के लिए लिया था, अपनी बहन के लिए लिया था। ये ऐसा बंदा है जिसको जैसे इसके सास ससुर कहते थे ना, मतलब सुनने में आया था कि अलाउड नहीं कर रहे, अलाउ नहीं कर रहे थे इसको शादी करना, क्योंकि इसकी माँ को देखा होगा कि सारे परिवार के रिश्ते तोड़ दिए थे। वही करा इसने, बहुत जल्दी कर दिया इसने तो भाई, इसकी माँ को तो टाइम लगा होगा, सालों लगे होंगे, इसने तो विद इन वन ईयर कर दिया, सास ससुर से कटा दिया, बहन से और बहन के बच्चों से और जीजाजी से भी, क्योंकि जब इसके जीजाजी के फादर की डेथ हुई थी तो ये गए थे, तो ये तो अपना व्लॉग बनाने एयरपोर्ट शूट में लगी हुई थी, एयरपोर्ट लुक, हम एरोप्लेन से जाएंगे, झूठ झूठ कहानियां कर रही थी और व्लॉग बनाने गई थी, और ऊपर से लिख रही है हमारे यहाँ किसी का इंतकाल हो गया है, मतलब ये टाइटल डाल रही थी। तो ये सोचो उन पे भी पैसा कमा रही थी, यानी कि बहन को सपोर्ट करे, Sunny की बहन को सपोर्ट करे, या बच्चों को कुछ ढंग से चाय नाश्ता दे, ग्लूकोज बिस्किट दे दिए, तो ऐसे ट्रीट कर रही थी। तो इसने तो दो साल में पूरा खानदान को मतलब कटा दिया Sunny से। और Sunny तो ऐसे इस पे लट्टू हुआ पड़ा है जैसे पता नहीं क्या मिल गई हो, बहत्तर हूरों की हूर यहीं मिल गई हो इसे। और यहाँ पे कहते हैं Sunny आपने मुझे मिस किया। भाई कहाँ गया था ये, बॉर्डर पे लड़ने गया था या कहाँ गया था जो मिस करेगा? दो घंटे मुश्किल से दो चार घंटे अगर गया है तो मिस करेगा कि वहां पे भी? इतना मतलब कितना बेवकूफ बनाते हो यार तुम, हद करते हो, मतलब हंसी भी नहीं आती अब तो ऐसी हरकतों पे, ऐसी मतलब गुस्सा ही आता है कि Sunny को पूछ रही है कि भाई तुमने मुझे मिस किया, नौकरी करने नहीं जाते क्या लोग वहाँ सुबह से लेके शाम तक वो मिस ही करते रहेंगे कि अपनी बीवी को? भाई तेरे से दूर रह के ज्यादा खुश रहता है। जो उसको वहाँ गया था ना क्यूटिस में, उस बंदी के साथ उतना खुश लग दिख रहा था, और जो इसके रेस्टोरेंट में आती है ना बंदियाँ बात करने, उनकी उस टाइम आंखों में चमक देखा कर इसकी, तब ये तेरे तेरे बिना ज्यादा खुश रहता है, ये तो नकली हंसी हंसता रहता है तेरे सामने। और यहाँ सवा नौ बज रहे हैं, इसे रेस्टोरेंट की कोई परवाह नहीं है। यहाँ पे सब, सबा को पूरा यहाँ ज्ञान बांटना है, उसके गले लग रही है। और Sunny तुम इतने अच्छे हो, तुमने मेरे बिना मेरे लिए कपड़ों की शॉपिंग कर दी। भाई Sunny अपने लिए कुछ नहीं लाया, लेकिन माँ बेटी के लिए, रिजा रेहान के लिए फालतू फालतू कुछ भी उठा लेके आ गया।
और दोनों ने अपना ब्लॉग काट लिया आधा, इसी चक्कर में तारीफें तारीफें। देखो फ्रेंड्स, ऐसा होता है ना कि हस्बैंड वाइफ दोनों एक दूसरे के साथ होते हैं, हस्बैंड कमाए तो वाइफ का, वाइफ कमाए तो हस्बैंड का, दोनों एक दूसरे का सपोर्ट करते हैं तभी आगे बढ़ सकते हैं, और मेरा सब कुछ तुम्हारा ही तो है। और Sunny कहता है देखो मैं अपने पैसों से लाया हूँ, पहली बार मैं अपने पैसों से। नहीं Sunny, तुम सऊदी में भी तो बैठ के मेरा रिचार्ज कराते थे, मेरा फ़ोन का चीज़ें करते थे, मेरे को फ़ोन दिलाते थे, मेरे को गिफ्ट देते थे, तो वो भी तो वही है, सेम ही चीज़ें। और Sunny को लग रहा है कि रेस्टोरेंट जो चला रहा है और जो इसमें जो पैसे आ रहे हैं वो इसके हैं, वो ठीक है इसके हैं, लेकिन भैया रेस्टोरेंट जिस स्पीड से चला रहे हो ना बहुत जल्दी बंद होने वाला है तुम्हारा। और रेस्टोरेंट का प्रॉफिट तब माना जाता है कि जब उसका इन्वेस्टमेंट जितनी की हो निकालने के बाद। और यहाँ पे ये पूरा रोमांस, मसूड़े फाड़ फाड़ के, और पीछे का घर देखो जुलूस बना हुआ है। और यहाँ पे और कई एक लड़की ने लिखा था कि भाई तुम मुस्लिम हो, वैसे हिजाब हिजाबी बनते हो, और क्या बोलते हैं तुम अपने पेरेंट्स के सामने इस तरह का नहीं दिखा सकते कि गले लग रहे हो और बार बार आप अपने हस्बैंड को इस तरीके से पकड़ रहे हो, ऐसा थोड़ा शर्म करा करो। बट इसे फ़र्क नहीं पड़ता। रिजा देखे, रेहान देखे तो गले लगते हैं, चिपकती है, वो तो पीछे बैठ जाती है भैया, पीछे हिप्स पे बैठ रही है तो फिर तो गले लगना तो बहुत छोटी चीज़ है। और पता नहीं मैंने बोला नहीं बोला, लेकिन जब ये बात कर रहे थे कि इसके बाल जा रहे हैं तो किसी ने ये भी लिखा था भाई तुम hijab पहन लो ना, Sunny को भी hijab पहना दो, तब तुम्हारे बाल झड़ रहे थे, तुमने तो hijab पहन लिया, तो Sunny को भी hijab पहना दो, ट्रांसप्लांट कराने की क्या जरूरत है, डाल दो इसके भी भैया hijab है, मेरा पति भी hijab में रहेगा, आपसे एक काला दुपट्टा उसको भी उड़ा दो तो सही है, काम चलेगा तुम दोनों का, एक्सचेंज करते रहना। वैसे भी काला दुपट्टा बहुत लंबा है, आधा आधा का फाड़ लो। या यहाँ पे ये Sunny एक और सूट पकड़ा देता है, पता नहीं कहाँ से झोले में से निकाल के एक और सूट पकड़ा देता है। तो कहती है इसके बहुत अच्छा है, इसका पैटर्न दे, ऐसा पैटर्न, भैया पैटर्न होता है, पैटर्न पैटर्न, ये पैटर्न मुझे बहुत पसंद है, ये इसलिए पैटर्न वर्ड के लिए मैंने स्क्रीनशॉट लगाया। ये वाला पैटर्न मुझे बहुत पसंद है, ये वाला पैटर्न के मैं बहुत सारे लेती हूँ, अम्मी तुम्हें ये वाला पैटर्न चाहिए, और DKI लेवल में भी ये पैटर्न लगा देंगे हम। और उसके बाद यहाँ पे आ, Sunny के पास फिर पहुंच जाते, फिर हाथ लगाए, भाई तो बिना हाथ लगाए बात नहीं हो रही है, तेरी माँ बैठी है, दो बच्चे बैठे हैं, थोड़ा दूर दूर रह ले, वैसे hijab लेके बैठी है, पीछे जुलूस निकला हुआ है, पाँच सौ सूट वहां रखे हैं, उसी में से दो सूट निकाल के Sunny ने पकड़ा दिए होंगे कि भैया हो गया तुम्हारा ड्रामा, ये पकड़ लो, अगले ब्लॉग में फिर से कुछ दिखा दूंगा। तो यहाँ पे सूट तो वही कपड़े तो इतने आते हैं इनके पास कि हद हिम्मत है। हर रोज है माँ बेटी ना नए कपड़े पहनते हैं, मुझे रेयरली कभी ना सेम कपड़े पहने हुए दिखे हैं। रिजा यहाँ पे अपना सामान वामान देख रही है, लगा रही है, जो मर्जी कर रही है, उसमें भी पीछे पड़ गए उसके, ये ना नहाएगी नहीं इससे अम्मी, ये देखना बचा के रखेगी, ये डब्बा बचा के रखेगी, और वो भी छपरियों की तरह ना बिल्कुल, हाँ मैं खानाऊंगी नहीं, मैं तो बचा के रखूंगी, मैं ये करूंगी, मैं डब्बा भी नहीं फेंकूंगी, ये तो मुझे कब से चाहिए था, ये तो मुझे ये है, ये तो मेरा फेवरेट है। और अम्मी भी नहा लेना इससे, मल मल के गर्दन मल मल के नहा लेना, बहुत सारे लोग लिखते हैं तुम्हारी गर्दन काली हो गई है और डायबिटीज वालों को होती है ऐसे, फिर हमारे पर लोग उंगली उठाएंगे कि हम तुम्हारे लिए ठीक से खाना नहीं बनाते, खिलाते नहीं तुमको, फिर उस वजह से डायबिटीज हो गया। अब वो बात क्या करें कि हमारे घर में तो सभी का यही हाल है, जिसको देखो मोटापे का शिकार है, लेकिन क्या करें हम खाते इतना है। आप सालू अपी को देख लो, पिछले ब्लॉग में पंद्रह बीस पूरियाँ खा गए, भर के कटोरा खीर खा गई, तो फिर और हिलते डुलते हैं नहीं हम लोग, तो मोटापा तो आएगा ही ना। अब देखो Sunny को खाना दे रही है डिनर का टाइम पे। भाई तो रेस्टोरेंट नहीं जा रहा, मुझे तो अभी से चिंता हो रही है रेस्टोरेंट क्या क्यों नहीं जा रहा, यहाँ मौदा का घी लगा के रोटियां दे रही हूँ, बंडल बना के रोटियां खाएगा भाई Sunny. और ये इनके यहाँ खीरे बहुत आते हैं। और इस, कई लोग कहते हैं कि वो दस्तरखान पे जाके खाया करो, ऐसे मत खाया करो, बट इसको कोई फर्क नहीं पड़ता, ये लोग सुनते उनते नहीं है किसी की, ये अपना खाना वाना खा रहा है। ये देखो माँ बेटे, मतलब ये बे, बेटी और दामाद दोनों अपनी माँ के घर पड़े हुए हैं और उनके ऊपर बोझ बन गए हैं। भैया घर तुड़वाना है तो टाइम पे तुड़वाते, अभी ऐसे टाइम पे तुड़वा लिया कि भैया बिल्कुल ही काम ना करे ये, और माँ बेचारी पे बोझ बन के बैठी रहे। कहती है हमने बनाया था यखनी पुलाव, इतना सारा पुलाव बनाया हुआ, कहते हैं हमने खा लिया बहुत अच्छा है, तो इतना सारा तो बच गया है। अब ये सोचो दो तीन दिन तक यही खाते रहेंगे, और रिजा रेहान भी शायद स्कूल में यही ले जाते होंगे, तभी तो इनके इतने मतलब जो भी है नंबर्स ऊपर नीचे होते रहते हैं हर चीज़ के, क्योंकि पुराना खाना बासी खाना इतना तुम बना के खाओगे तो यही होगा। अब यहाँ पे एक और चीज़, ये कहती है Sunny देखो बिस्किट आए थे ये कराची वाले, कराची बेकरी के लिए। भैया जान पूछ के कराची बेकरी के बिस्किट आते हैं, दिखाया जाता है, वर्ड बोला जाता है कि भैया हम पाकिस्तानी प्रेमी हैं, ये मत सोचना हम हिंदुस्तान में रहते हैं यहाँ ब्लॉग बनाते हैं तो हम पाकिस्तान प्रेमी नहीं हैं, हम पाकिस्तान प्रेमी ही हैं। ऐसे बिस्किट तो हल्दीराम्स, बीकानेर और बहुत तरह के वैरायटी के आते हैं, बट वो नहीं दिखाते, हमेशा कराची कराची दिखाते हैं ये लोग। से भी कहते हैं एक बिस्किट का डब्बा खुला हुआ है तो अम्मी तुमने खा लिया था क्या, मतलब अम्मी के पीछे पड़ जाती। भाई अम्मी के घर में तुम रह रहे हो, उनका बिजली पानी यूज कर रहे हो, उनका जगह यूज कर रहे हो, भाभी जी का सोफा गायब कर दिया है, उनका खाना यूज कर रहे हो, उनका दिमाग खराब कर रखा है तुमने, और अम्मी ने अगर बिस्किट खा भी लिया तो उनके पीछे पड़ गई है। और अब देखो ये रात के टाइम पे बैठ के, अब Sunny चला गया था रेस्टोरेंट, उसके बाद ये अपना बर्फ घिस रही है माँ बेटी दोनों। अब कह रही है फ्रेंड्स देखो ना हम लोग ब्लॉग देख रहे थे, कुछ सीरियल देख रहे थे, अम्मी तो बैठे बैठे फिर ऐसे सो जाती हैं, तो फिर अम्मा हम लोग ये बर्फ घिस रहे हैं ताकि उनकी नींद खराब हो जाए और फिर स्किन के लिए भी अच्छा रहता है। तो ये आएगा जब तक Sunny नहीं आ जाता ना, ये अपनी माँ को नहीं सोने देती ना रिजा रेहान को सोने देती है, और ये नीचे ही रहती है, अभी नीचे ही सोती होगी मोस्टली, या तो आराम करती होगी, जो मर्जी करती है, ये नीचे पड़ी रहती है। सुबह ऊपर तो घर बन रहा है तो सिर्फ एक बेडरूम इनका चालू है, लेकिन ये नीचे ही रहती है पूरे टाइम। तो भाई नीचे रहे तो अपनी माँ को तो सोने दो, उनको तो कंफर्ट दे दो, लेकिन नहीं, ये उनके मुंह पे बर्फ घिस रही है। बर्फ की कहानी बताओ, अम्मी बता रही है बर्फ की कहानी, हमारे यहाँ फ्रिज नहीं था, फिर हम कटोरा पड़ोसियों को दे के दे देते थे, फिर वो जमा देते थे। उसके बाद ज्ञान कि फ्रेंड्स देखो आ, अल्लाह जि, जिसके जिसको जितना देता है उसमें सुकून रखना चाहिए और दिल छोटा नहीं करना चाहिए, लोगों से जेलस नहीं होना चाहिए, जेलस नहीं होना चाहिए, और फिर ऐसा अल्लाह से करोगे तो फिर अल्लाह और देगा, किसी के सुख में खुश होना चाहिए फ्रेंड्स। भाई तुम ही सबसे ज़्यादा दुखी होते हो, भाभी को देख देख के जलते मरते रहते हो। कल भाभी जी आई थी ना, अपना वेबसाइट दिखा रही थी, तो इसका और Sunny का मुंह उतर चुका था, उन्हें लगा था हमारा बिजनेस फ्लॉप हो गया है तो कहीं ऐसा ना हो भाभी जी का बिजनेस चल पड़े। अब यहाँ पे खुद इतना ज्ञान व्यान देने के बाद, जबकि जो होता है ना अंदर का चोर बोलता है, तो इसके अंदर का चोर ही बोलता है जब ज्ञान बांटती है ना ये खुद का ही, तो इसको खुद पता होता है कि ये कितना जेलस होती है लोगों से और कितना चिढ़ती है।
Sunny आता है रात के सवा दो बजे, खुद बोलता है सवा दो बज गए हैं, मैं आया हूँ और सबा की तबीयत खराब है। और सबा की तबीयत खराब है, यहाँ पे सबा बैठ के हाँ मेरी तबीयत खराब है, अरे बेटू बेटी तू ध्यान रख अपना, रिजा पानी दे दे, रिजा पानी दे रही है सवा दो बजे, ये उसके हाथ है और उसने दिखाया नहीं है, सिर्फ हाथ दिखाया, क्योंकि फिर देख पब्लिक देख ले कि रिजा ने पानी दिया है। लेकिन ये रिजा जग, रिजा को जगा के रखती है। और रिजा कई बार बोल रही थी कि आठ से रात के नौ बजे तक वो जो भी है जहाँ भी जाती है कॉलेज वॉलेज पढ़ने वहाँ जाती है, उसको इतना टाइम लगता है। तो सोचो रात के दो तीन बजे बेचारी सोएगी, तीन बजे उसके सुबह उठ के वो अपना ब्रेकफास्ट बना के यखनी पुलाव जो बना दिया अम्मी जी ने, पता नहीं किसने बना दिया है, भर के भगोना पतीला भर के, जो चार दिन चलेगा वही लेके जाएगी। अच्छा, किसी ने इंस्टाग्राम पे या इसके ब्लॉग पे भी एक दो लोग लिखते हैं कि ये रिजा रेहान को इतना अब्यूज़ करते हैं, टॉर्चर करते हैं और किस चीज़ के लिए लेके आए थे और क्या कराते हैं, काम वाला बना के रखा हुआ है, इनके लिए थोड़ा जस्टिस होना चाहिए। तो हैशटैग चला रखा है, hashtag justice for Riza and Rehan. Obviously उसका कुछ होने नहीं वाला, आ, ये डिलीट भी कर देगी ऐसे उसको कमेंट्स को तो, बट पब्लिक को देखना चाहिए और रिपोर्ट करने चाहिए इसके चैनल्स। हो सकता है बार बार रिपोर्ट करो, मल्टीपल टाइम्स लोग करें तो शायद कोई एक्शन ले ले। यहाँ पे नेक्स्ट डे दिखाते हैं कि रिजा का पासपोर्ट आ गया। भैया पासपोर्ट पे जो बंदे ने बेल बजाई होगी ना, तो इन्होंने पहले बोला होगा रुक जा, पहले हम अपना कैमरा ऑन करेंगे, उसके बाद हम आएंगे दरवाजा खोलने के लिए और साइन करने के लिए। पासपोर्ट आ गया, रिजा बहुत खुश है तो खुश होगी। अब सबा नीचे आती है, कहती है कि हमने इसके बेड पे कब्जा कर लिया था, तो रेहान स्कूल से आने के बाद यहाँ सो गया, तो बेचारा रात भर सो नहीं पाया होगा। मैंने कहा ना कई बार अपनी माँ के घर ही नीचे सो जाती होगी, नीचे इन द सेंस, अब नीचे सोएगी तो महारानी जी है, ये तो बेड चाहिए इसे, तो एक ही बेडरूम है, एक ही बेड है, तो उसमें मम्मी सोती है और रेहान सोता है। भाई रिजा तो चटाई पे सोती है, तो इसने रेहान को हटा दिया होगा, रेहान इधर उधर कहीं सोया होगा। और ये कहती है स्कूल से आने के बाद, पीछे देखो सवा तीन बजे हैं, स्कूल से आने के बाद ये यहाँ पे थक गया है तो सो गया, यहीं पे सो गया। मतलब सोचो पूरी रात ठीक से नहीं सो पाया है बच्चा, तो यहाँ पे सो गया और इसको तभी भी बकर बकर करने में लगी हुई है वहां पे खड़े होकर उसके सर पे। और यहाँ पे फ्रेंड्स हम रेडी हो जाते हैं, बहुत काम है इंस्टाग्राम का, बहुत काम है भैया। काम में भी ऐसे इंस्टाग्राम के पैकेज खोलने में इसको आफत पड़ती है। और रिजा इसको मेकअप के लिए सामान दे रही है, रिजा मेरे को ब्रश दे दे, मेरे को टिंट दे दे, मेरे गाल लाल करने हैं पूरे, तब अच्छी फोटो बनेगी, वरना मेरा कोलैबोरेशन खत्म हो जाएंगे। तो यहाँ पे पूरी तैयार वैयार करने के बाद पता नहीं वो मांग टीका, वो Sunny उसे ब्रेसलेट बना रहा है। और रिजा का, रिजा इतनी मतलब छपरी है, मैं थर्ड टाइम बोल रही हूँ, इतनी इरिटेटिंग बंदी है, कहती मेरा पासपोर्ट आ गया क्या करेंगे, अरे रिजा तुम अकेले भी जा सकती हो तुम, हाँ आजकल तो लड़कियां भी जाती हैं अकेले, अंतरिक्ष में जाती हैं, रिजा अपन दोनों चलेंगे, लड़की लड़की जाएंगे। भैया तुमसे लड़की लड़की तो एक किसी पार्टी में इवेंट में जाया नहीं जाता, तुम्हें दो चार असिस्टेंट चाहिए कि तुम्हें इतनी घबराहट होती है। हाँ एलिवेटर में जाने में तो तुम्हें नौटंकी मचती है, तुम जाओगे दुबई अकेले।
अब यहाँ पे ब्लॉग ज़्यादा लंबा ना हो जाए, मेरा ये पॉडकास्ट ज़्यादा लंबा ना हो जाए, फास्ट कर देती हूँ। तो बेसिकली इंस्टा के इसके पास सामान आता है तो माँ को एक कोई लेटर आता है वो पढ़ के सुना रही होती है। उसके बाद रिजा के पीछे पड़े आते हैं कि भाई तुम पार्टी दो, तुम्हारा पासपोर्ट आया है। अब रिजा बेचारी क्या पार्टी देगी, उसको काम पे लगा दिया कि तो ये बना मेवे के लड्डू और बड़ा पाव ये सब। और रिजा लगी हुई है, मेवा इतना सारा घोल के बैठ गए हैं, ये इतना सारा मेवा देख के मुझे लगा, मतलब ये मावा जो भी है खोया खोया देख के मैंने कहा इतना सारा, वैसे सारे डायबिटिक हैं, करते क्या हैं, इनको कुछ अकल है या नहीं कुछ भी। और वहाँ उस पर कड़क हो गया। रिजा भी देख के किसका बना रही है, शालू अप्पी का ब्लॉग देख के बना रही है, जो उन्हें तीन चार साल पहले उसने बनाया होगा कोई मावा के लड्डू। अब वो देख के मतलब बनाया नहीं, कड़क हो गया, फिर अकल लगा रहे हैं, अम्मी के पीछे पड़ गई, ऐसा नहीं वैसा नहीं, ये कर लेते हैं वो कर लेते हैं। बेसिकली ब्लॉग खींचना था इसे, इसने टाइम पास पूरा कर दिया। और मैंने टाइम देखा इसके जो माइक्रोवेव पे आता है, रात के दस बज रहे थे और Sunny शूट कर रहा था। भाई Sunny तो ये अगले दिन की बात है, पिछले दिन भी Sunny बैठा रहा था नौ दस बजे तक घर में, और ये नेक्स्ट डे भी ये बैठा हुआ है। यहाँ पे पासपोर्ट खोल के दोनों जने खड़े हो जाते हैं, जी शूट करो, पासपोर्ट हाथ में देखो, देखो मैं देखूंगी इस पर ठप्पे लगेंगे शालूपी, शालूपी यहाँ पे लगेंगे ठप्पे, क्या होएगा, कहाँ जाऊंगी, हाँ अरे वो उसके मम्मी कहते हैं हाँ अब तुम इंडिया में कहीं भी घूम लो। अरे नहीं अम्मी इंडिया में नहीं, जब इंटरनेशनल ट्रैवल करेगी ना तब लगेंगे ठप्पे, रिजा अपन दोनों चलेंगे। बांट रही थी जैसे इसको ज्यादा पता हो। अब यहाँ पे मैडम जी का ये पूरा ये जल वल गया, ड्राई हो गया, इन्हें ब्लॉग बनाना था, इन्हें मावे से और लड्डुओं से कोई लेना देना था नहीं, टाइम पास कर रहे थे, जल गया, उसमें कुछ कुछ डाल दिया मावे में। फिर कहते हैं अल्लाह अब क्या करेंगे, ये तो ऐसा हो गया, चलो भाभी जी से पूछते हैं। भाभी जी से पूछता है फोन पे, उसके बाद भाभी जी के घर भी पहुंच गए। फ्रेंड भाभी ने भी तो हमें शूट किया था कल अपने ब्लॉग में, वेबसाइट दिखाने के लिए बहाने आए थे जब भाई भाभी हमारा ओपिनियन लेने, तो उन्होंने हमें अपने ब्लॉग में शूट किया, तो हम भी तो उन्हें अपने ब्लॉग में शूट करेंगे, हमारे भी तो व्यूज़ डाउन हो रहे हैं, तो जब जब हमारे व्यूज़ डाउन होंगे हम भाभी जी के चरणों में पहुंच जाएंगे। तो भाभी जी के यहाँ पहुंच गई है। देखो भाभी जी के घर में कितनी मायूसी सी छाई हुई रहती है, अंधेरा सा हुआ पड़ा था, भाभी जी आई बता दिया अब इसमें क्या डालो, इसमें दूध डाल लो, तो फिर क्या करें, फिर इसका क्या यूज करें, पिसी हुई शक्कर डाल दे, बर्फी डाल दे, बर्फी बना ले, गुजिया बना ले। वो सब टाइम पास करके भाभी जी ने बोला हाँ पिसी हुई शक्कर डाल दो, और ये तो कॉमन सेंस की बात है, तुम बर्फी बना के खा जाओ, तुम लोग अपना डायबिटीज वायबिटीज भूल जाओ, खा जाओ सारी माँ बेटियां मिलके। अब ये आता है इनका नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वाला पार्ट, जिसने इसने गेम खेला। कहती है यहाँ बैठ गई अपना सज धज के और अपना काला दुपट्टा फेवरेट जो hijab का है वो डाल के, सो कॉल्ड hijab, कि फ्रेंड्स हमने ना बीमार थे, देखो फ्रेंड्स हम हर ब्लॉग में बोलेंगे बीमार है तो थोड़ी दया दिखा देना कमेंट्स लिखने में, और हम लास्ट में लिख रहे हैं, लास्ट में बात करें ताकि आपको यही याद रहे कि क्वेश्चन क्या था, जिस क्वेश्चन को पूछे हम उसी पे बारे में लिखना है आपको, वही है सिलेबस, उससे आउट ऑफ सिलेबस मत चले जाना। तो मेरा क्वेश्चन ये है फ्रेंड्स कि देखो हमने सोचा था कि हम आपको जब भी हमारे व्यूज़ डाउन होंगे तो हम आपको कुछ लालच देंगे कि हम सूट दान करेंगे। देखो हम सूट ही दान कर सकते हैं और तो कुछ है ही नहीं, हमें कुछ आता ही नहीं, हम तो खरीदते ही सूट है, तो हम सूटों का भंडार लगा हुआ है। और फ्रेंड्स हम सच्ची बात बताते हैं कि आज तक तो हम सिर्फ कोलैब में आए हुए सूट दान करते थे, कुछ बार तो पहने हुए भी, तो लेकिन अब हम सोच रहे हैं कि हम खरीदेंगे ताकि भाभी को जले पे नमक लगा सके, क्योंकि उनकी दुकान तो चलने नहीं वाली, तो हम किसी और दुकान से खरीदेंगे और हमने सोचा है एक लाख रुपए के सूट हम दान करेंगे। तो बेसिकली बोलती है ये कि एक लाख रुपए के सूट दान करेंगे, तो अब आप बताओ कि हम पच्चीस लोगों को दें या पचास लोगों को, तो मतलब दो हजार टाइप के सूट ये दान कर रही है। कहते हैं शादी सी, फेस्टिव सीजन आ रहा है, शादियों का सीजन आ रहा है। इसने ये नहीं बोला दिवाली आ रही है या कोई बड़ा त्योहार आ रहा है, आ, लेकिन इसने बोला कि शादियों का सीजन आ रहे हैं तो आप लोगों को लोगों को चाहिए होगा, तो मैं खरीद के एक लाख रुपए अपनी सैलरी में से मैंने बचाया। भैया सैलरी तुम्हारी चालीस पचास लाख रुपए है, तो एक लाख ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत बड़ी चीज कर रही हो तुम। और ये कुछ भी नहीं करेंगे, मैं बता दूं। और लोगों को, हाँ इसने पूछा है क्वेश्चन कि पच्चीस लोगों को दूं या पचास लोगों को, तो ऑब्वियसली हर बेवकूफ से बेवकूफ इंसान ये कहेगा कि पचास लोगों को दे दो, कि जितने ज्यादा लोगों को दोगे उतना अच्छा होगा, उतने लोग खुश होंगे। लेकिन इसको क्वेश्चन पूछना था, इसको ना कोई पच्चीस को देना है ना पचास को देना। आप लोग बताओ, इसमें इतना दिमाग है कि पचास लोगों के एड्रेस मांगे, फिर उनके लेबल बनाए, फिर वो सूट डाले, फिर पैकेट बनाए, फिर लेबल चिपकाए, पचास ये वहाँ पे मतलब पोस्ट करे। ये अपने इंस्टाग्राम के पैकेट जो इसको फ्री फंड में इसके घर तक पहुंच जाते हैं, इसके लिविंग रूम तक पहुंच जाते हैं, उसको कैंची से काट के इसको फैला के दिखाने में इसको आफत लगती है, वो काम लगता है उसके लिए हर ब्लॉग में रोती है कि आज बहुत इंस्टाग्राम के काम है, बहुत सारे पैकेज आए, तो ये पैकेज पचास बना के भेजेगी, कुछ नहीं करेगी, दो चार बनाएगी और उसका ही पूरा ब्लॉग बनाएगी। जो दान होता है ना वो किसी को दिखा के नहीं होता। अगर इसने करना था ना तो चुपचाप पीछे से करती है, दो सेकंड की क्लिप उसको मतलब फास्ट फॉरवर्ड करके ऐसे कुछ दिखाती। नहीं नहीं, अगर ये खरीदने भी जाएंगे ना तो उसका दो मकसद होंगे, एक तो भाभी के ऊपर रब करना कि देखो तुम्हारा लेबल DKI तो आएगा जब आएगा, तुम्हारी लेबल DKI लॉन्च हो गया है और मैं लेबल DKI से नहीं लूंगी, वरना ले तो लेबल DKI से लो, अपनी भाभी को सपोर्ट करो, थोड़ा उनके बिजनेस को सपोर्ट करो। तुम भाभी को तो क्या ही सपोर्ट करोगी, बिजनेस को सपोर्ट करो, क्योंकि उन्हें तो तुमने यूज कर लिया अपने रेस्टोरेंट में बुला बुला के। तो या तो इसे लगता है कि भाभी रेस्टोरेंट में आई नहीं तो अब मैं भाभी को कैसे रब करूँ, तो मैं बाजार से कहीं और से लाख रुपए खर्च करके सूट लूंगी और उसने दान करूंगी। अब भाभी का लेबल DKI तो डाउन होएगा ही होएगा। तो ये एक लाख रुपए के सूट अगर से लिए ना तो पहली बात तो ये चार ब्लॉग बनाएगी उसके, Sunny को भेज भेज के, अगर ये खुद ना जा पाई तो। और फिर पचा, पच, मतलब रिजा रेहान को अम्मी को बिठा के उनके सारे पैकेज पैक करवाएगी, उसके दो अलग से ब्लॉग बनेंगे, फिर उनको भेजेगी, उसका एक अलग ब्लॉग बनेगा, फिर लोगों के थैंक यू रीड कराएगी, उसके एक अलग चार पांच ब्लॉग बनेंगे, तो पूरा महीने भर का इसका जुगाड़ हो जाएगा। इसके कारण एक लाख के मतलब लगाएगी और मतलब उसे बीस लाख कमा लेगी अगर एक करेगी भी तो। नाइन्टी नाइन परसेंट ये कुछ नहीं करेगी। ऐसे बहुत बार बोल चुकी है कि हम दान करेंगे, हम डोनेट करेंगे। ये उस लड़की का क्या हुआ जिसने आ, जिसके बारे में इसने कहा था कि उसको बीमारी है, मैं अपने पूरे ब्लॉग का सारा पैसा उसके इलाज में दूंगी। कहाँ गई वो लड़की, वो दिखाओ तो सही जरा, कहाँ गई, उसके बारे में तो बात ही नहीं हुई आज तक, कभी दिया ही नहीं। तो इतना झूठ बोलते हैं ये लोग और शर्म नहीं आती, इन्हें डर भी नहीं लगता अल्लाह से। दूसरों के लिए बोलते हैं तले जाओगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। भाई तुम अपने कर्म देख लो, अपनी जबान देख लो, कितना झूठ बोलते हो तुम। आदिवासी तेल बेच बेच के दोनों भाई बहन इतने वहाँ बेंगलोर पहुंच गए, पूरा चार पाँच लाख का इनका हिसाब किताब था। वहां से उन्होंने पूरा अपनी बारात लेके beti khala खालू Sunny बच्चे बच्चे सब पहुंच गए थे, पूरा टब्बर लेके, और उनके खर्चे पे और पैसा बना के घूम घाम के दो तीन दिन रिजॉर्ट में रह के आ गए। और पब्लिक पागल हो रही है आदिवासी तेल खरीदने के लिए, खुद के मतलब ना बाल खुद के हैं ना Sunny के हैं, उसके झड़ रहे हैं, तो तुम हेयर ट्रांसप्लांट कराने जा रहे हो। लोगों ने जैसे कहा ना hijab पहन लो, पहना दे Sunny को भी hijab, खुद का भी यही हुआ था ना, जब टकला दिखने लग गया था तो इसने hijab धारण कर लिया था, तो अब Sunny को भी hijab पहना दे, अच्छा लगेगा उसका भी, बिल्कुल सही लगेगा। तुम दोनों हिजाबी बन जाओ और ऐसे पब्लिक को बेवकूफ़ बनाते रहो। तो चलिए गाइस, बताना कैसा लगा ये पॉडकास्ट एंड बने रहिए। Have a great day, bye bye.